बोचपुरी हिरोईनों को उनकी महनत का उतना मुल्ल नहीं मिलता जितना भोचपुरी हिरोईनों को मिलता है जी हाँ हम बात कर रहे हैं कि फिल्मों में काम करने वाली फीस को लेकर भोचपुरी इंडस्ट्री में कई ज़्यादा आगे हैं भोचपुरी इंडस्ट्री के सुपस्टार जी हाँ भोजपुरी इंडस्ट्री में अगर देखा जाए तो मेल आर्टिस्ट को ज़ादा पे किया जाता है वहीं फीमेल आर्टिस्ट बहुत ही कम पैसे पाती हैं इसका जिक्र हमेशा हर भोजपुरी हिरोईनों ने किया है इस बात का अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि अगर निरहुआ को एक फिल्म के लिए 40-45 लाक रुपे मिलते हैं या तकरीबन 80-50 लाक की भी हो जाती है तो अकर उनकी हिरोईन आमरपाली है तो उन्हें 8 या 9 लाक रुपे ही उस फिल्म के लिए मिलेंगे और देखा जाए तो दोनों की महनत सेमी होती है कभी-कभी फिल्मों में तो हिरोईन का रोल हिरो से ज़ादा स्ट्रॉंग होता है फिर भी ये मापदंड कितना गलत है कि मेहंताना के रूप में हीरोई हमेशा से अच्छी रकम ले जाता है और हीरोईन के पर्स में आती है छोटी सी रकम भोजपुरी हीरोईने समय समय पर इसका विरोध करती है लेकिन इसका फायदा कुछ नहीं होता लेकिन इससे उलट अब बॉलीवोड में ये सब चीजे धीरे धीरे ही सही खत्म हो रही है दिपिका पादुकोन कंगना रनावत और करीना कपूर जैसी एक्ट्रिस हाइस पेड एक्ट्रिस्ट है इसका में कारण ये बताया जाता है कि भोचपूरी की जो ओडियन्स है वो मेल यानि की जो हीरोज है उनकी बनाई हुई है उनकी सारी craziness हीरोस के प्रती होती है नकी हीरोईन के प्रती लेकिन ऐसा कहना कहीं न कहीं गलत है अगर आपको यकीन नहीं है तो उठा लिजे सोशल मीडिया की कोई भी एकाउंट आपको पता चल जाएगा कि भोचपूरी में हीरोईनों की दिवानगी सबसे अधिक है इसका जीता जाकता सबूत है अक्षरा सिंग जी हाँ अक्षरा सिंग की फैन फॉलोईंग आप इंस्ट्राग्राम पे देख लिजे उनकी फैन फालोईंग भोचपूरी में सबसे अधिक है इंस्ट्राग्राम हो या कोई भी सोशल मीडिया एकाउंट हो उनकी फैन फालोईंग सबसे अधिक है वो साध लाग से भी उपर फैन फालोईंग कैरी करती है वहीं दिनेज लाल यादो ने रहुआ खिसारी लाल यादो और पवन सिंग उनके आधे भी नहीं है और वहीं काजल रागवानी हो या फिर आमरपाली दुबे ये भी अच्छी खासी फैन फॉलोइंग कैरी करती है लेकिन जब बात पैसे किया जाती है फई प्रोड्यूसर की जेब हमेशा से हिरोईनों के लिए थोड़ी छोटी हो जाती है हीरो को तो वो इतना बड़ा ही यूज एमाउंट देते हैं लेकिन हीरोईन के लिए सिर्फ उन्हें पेडों के इर्दगिर्द नाचने वाले ही समझते हैं अगर न समझते तो हीरो के आधा तो पैसा जरूर देते हैं और अगर फीज को लेकर हमेशा से बात की जाती है तो भोजपूरी की तक्रीबन हर हिरोईन यही कहती है मेल डॉमिनेटिन सोसाइटी वाला सिस्टम भोजपूरी इंडस्ट्री में भी चलता है और इस बात का दर्द भोजपुरी हिरोईनों की आखों में साफ साफ देखा जा सकता है मेहनत तो वो बहुत करती है लेकिन उन्हें मेहनताना बहुत कम दिया जाता है इसका विरोध रानी चटरजी से लेकर अक्षा सिंग जैसी कई बड़ी अभिनेत्रियां कर चुकी है लेकिन प्रदीसरों और डिरेक्टरों यहां तक की एक्टरों के जोकी भोजपुरी इंडस्ट्री के करता धरता माने जाते है उनके कान तक जू तक नहीं रेंग दी के लेंग घ्रय, जाधा मेहनती हो जाते, एक फिल्म को hit कराने में जितना योगदान भोजपुरी हिरोष का होता है इन यह लगता है कि हिरोईनों का जादा होता है, क्योंकि हिरोईनों की फैन फॉलोईंग कही न कहीं हिरोष से तो जादा ही है का सबसे ताजा और जीता जाकता उधारन आज की सोशल मेडिया है बोज़कूरी जगत की होट और मसालेदार गौसिप के लिए हमें सब्सक्राइब टेमना मिल्कूल नम्हुली है